यूपी के बरेली में फरजी तरीके से आंगनवाडी कार्यकरती के रूप में काम करने वालों की सिकायत करने वाली एक महिला को फरजी तरीके से काम करने वाली महिला के पती और वेटे में कलसाम घर के बाहर रास्ते में ही जम कर पीटा इसकी सिकायत SSP से करते हुए कारवाही की मांगी सेरगर थाना के गाउं बेरम नगर निवासी राजेस की पत्नी सोनियाच SSP से सिकायत करने पहुँची जहों उसने बताया कि इसमें कुछ समय पहले गाउं में ही रहने वाली नन्नी पत्नी नध्थू लाल और माला पद्नी पूरलाल की लिखिस सिकायत की थी दौनों आगनवाडी केंट पर फरजी तरीके से नौकरी कर रही है जंगत में उन्हें विरुद्ध की गई सिकायत सही पाई गई है और दौनों पर जुर्माना लगाया जिससे दौनों से रंजिस मानने लगी कल साम जब वह उन्हें घर के बाहर नल पर पानी भरने गई थी तभी पूरलाल मौके पर आ गया और उसे गालिया देने लगा उस देर बाद पूरलाल का लड़का निल भी लाठी टिंडे लेकर आ गया और दोनों ने उसके साथ जमकर मार पीट की सोर सुनकर उसका पती राजेस उसे बचाने पहुंचा तो उसके साथ ही मार पीट की गई तोनी ने आरोप लगाया कि ग्राम परदान उसके विरुद्द लोगों को भड़का रहा है उसने SSP से मामले की जाच के बाद कारवाई की मांगी आकास है और सीमा है मुक्यस है जे मार रहा है पूरन जुब पूरन ने आठाट बीगा पट्टे की दिलवाई जमीन है तो उससे उसने माबाप का खेत काबूम कर लिया उस तो उस खेत की लगड़ी हमने कानुन कारवाई में लगड़ी का पैसा लिया खेत अभी तक नहीं तो बेलो खेत है सास की नाम का हमारी तो खेत नहीं दे रहा है परदान जे कार रहा है ऐसी पटोगे सालो जाओ आफकारियों में भाग बाग कर आई तुम्हें मारेंगे साली हरकाती इचार भार चमर्या गहींगी अपका घर से भाग आए है साम मारा है हमें बहुत हमार पहले मेरे सीने बहाँ चलाया है मेरे सब सुदूर खार दिया उसने अनिकेश पूरान आया गोले लांटास करो पूरान पकल ले जाको मेरे जाको बलक्तार करूंग जाए देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर